हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अमितेंद्र और आप देख रहे हैं techno Chat Room बात काम की। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप माउस पॉइंटर को हाईलाइट कर सकते हैं विंडो के किसी भी वर्जन पे। तो इसका बेनिफिट आपको क्या मिलता है कि अगर आप कोई वीडियो tutorial बना रहे हैं या कोई एजुकेशनल tutorial बना रहे हैं तो जो आपकी ऑडियंस है या व्यूअर्स हैं उनको ईजी हो जाता है आपके माउस पॉइंटर को ट्रैक करना, जिससे उनको चीज़ें जो है आसानी से समझ में आती हैं। और इसको जो है आप OBS screen recording software में भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको कैसे करना है, तो आइए इसको समझने के लिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे।
तो cursor को हाईलाइट करने के लिए हमको डॉट सी यू आर फाइल्स की रिक्वायरमेंट्स होती है। तो हम इन फाइलों को जो है इंटरनेट से डाउनलोड करेंगे। तो इंटरनेट से डाउनलोड करने के लिए आप अपने कंप्यूटर पे कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कीजिए और यहाँ पे आप टाइप कीजिए R W dash D E S I G N E R designer dot com और एंटर प्रेस कर दीजिए। तो एंटर प्रेस करते ही आपके सामने एक वेबसाइट ओपन होगी। तो जब आप वेबसाइट में Gallery वाले टैब को ओपन करेंगे तो आपको नीचे यहाँ पे बहुत सारे cursor के सेट्स दिखेंगे। तो इनको आप जो है अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि आप येलो स्पॉट वाले cursor सेट को डाउनलोड कीजिए, क्योंकि वो देखने में थोड़े प्रोफेशनल लगते हैं। तो उस cursor सेट को अगर हम यहाँ पे सर्च करेंगे तो हमारा बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो उसका जो मैंने एक लिंक क्रिएट कर रखा है, उस लिंक को मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप लोगों के लिए दिया हुआ है। तो आप लोग इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा करके उस लिंक के थ्रू उस सेट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसको डाउनलोड करने के लिए मैं यहाँ पे न्यू टैब पे जा करके उस लिंक को पेस्ट कर देता हूँ। तो आपके सामने इस तरह से जो है एक cursor का सेट आएगा। तो ये थोड़ा देखने में प्रोफेशनल लगता है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसको हमको डाउनलोड करने के लिए जब आप डाउनलोड टैब पे क्लिक करेंगे तो ये जो cursor का सेट है ये डाउनलोड हो जाएगा और डाउनलोड होकर के आपकी जो फाइल है ये आपके कंप्यूटर में डाउनलोड फोल्डर में सेव हो जाएगी। तो आइए फ्रेंड्स चलते हैं कंप्यूटर के डाउनलोड फोल्डर में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जिप फाइल है और यहाँ पे ये सेव हो चुकी है। तो हम इसको जो है एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट हेयर पे क्लिक करते हैं तो ये फाइल जो है आपकी यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। तो आइए अब देखते हैं कि इन फाइलों को हमको कैसे अप्लाई कराना है। तो इनको अप्लाई कराने के लिए आप क्या कीजिए, विंडो की सेटिंग्स में जाइए। तो ये जो गियर वाला आइकन देख रहे हैं ये विंडो सेटिंग्स का आइकन होता है। तो जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो विंडो की सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। तो यहाँ आपको डिवाइसेस वाले टैब को ओपन करना है। तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको माउस टैब मिलेगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे एडिशनल माउस ऑप्शन मिलेगा राइट हैंड टॉप पे। तो आप एडिशनल माउस ऑप्शन को क्लिक करके ओपन कर लीजिए। तो आपके सामने जो है माउस प्रॉपर्टीज ओपन होगी। तो माउस प्रॉपर्टीज में आपको जो है पॉइंटर्स वाले टैब को ओपन करना है। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि स्कीम टैब के अंदर जो है विंडो के कुछ बाय डिफ़ॉल्ट सेट दिए हुए हैं, जो कि आपके नीचे यहाँ कस्टमाइज वाले ऑप्शन में शो भी हो रहे हैं। तो हमको इन कर्जर्स को रिप्लेस करना है येलो स्पॉट वाले cursor से। वन बाय वन इसको रिप्लेस करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम नॉर्मल सेलेक्ट वाला जो cursor है जो हमारा इस तरह से दिखता है इसको चेंज करेंगे। तो यहाँ पे हम ब्राउज करेंगे। तो क्योंकि हमारी जो फाइलें जो हैं वो हमारे डाउनलोड फोल्डर में हैं, तो हम डाउनलोड फोल्डर पर जाएंगे और जैसे हम किसी फाइल पे क्लिक करेंगे तो नीचे देखिए आपको यहाँ पे वो प्रीव्यू शो करने लगेगा। तो हमको यही cursor जो है चेंज करना है। आप अगर यहाँ पे इसको हटाते हैं तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे नॉर्मल सेलेक्ट में ये cursor है, तो ये नॉर्मल सेलेक्ट वाला ही जो cursor है तो इसको हमको चेंज करना है। तो सेलेक्ट करने के बाद ओपन कर लीजिए तो आपको वो cursor जो है यहाँ शो होने लगेगा। ऐसे ही वन बाय वन जो है आप सभी cursors को चेंज कर लीजिए। तो इन cursor को कॉल कराने के बाद इन cursor को अप्लाई करने के लिए आप यहाँ अप्लाई बटन पे क्लिक कर दीजिए और ओके कर दीजिए। तो जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपके सामने ये देखिए cursor जो है वो हाईलाइट हो चुका है और ये चेंज हो चुका है। अगर आप इसको बाय डिफ़ॉल्ट विंडो वाले cursor सेट में ही चेंज करना चाहते हैं तो आप दोबारा से जो है एडिशनल माउस वाले ऑप्शन में आइए और यहाँ पॉइंटर्स वाले टैब को ओपन कीजिए। तो मैंने अभी आपको यहाँ पे बताया था कि स्कीम के अंदर आपके विंडो के बाय डिफ़ॉल्ट सारे जो है cursor सेट दिए हुए हैं, तो जो भी आप यहाँ पे चाहें, तो मान लीजिए मैं cursor सेट को इस स्कीम में चेंज करना चाहता हूँ तो इसको आप अप्लाई कीजिए तो आपका ये जो cursor है ये देखिए नॉर्मल हो चुका है, बाय डिफ़ॉल्ट विंडो वाले cursor सेट में चेंज हो चुका है। तो इस तरह से जो है आप cursor को हाईलाइट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो नॉलेजेबल लगा है तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी कर सकते हैं और आप मेरे चैनल पर जाकर के बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो उससे मोटिवेट होकर के आपके लिए मैं ऐसे ही और नॉलेजेबल वीडियो लाता रहूँगा। अब आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी। Thank you for watching my video.